Hello friends, welcome to my YouTube channel KL study. Friends, mptet varg 2 science की हमारी नेक्स्ट क्लास है, क्लास नंबर 15, और इसमें हम कवर कर रहे हैं हमारे chemistery के सभी टॉपिक। ठीक है, तो बहुत सारे टॉपिक हमारे कवर हो चुके हैं, तो जिसने भी पिछले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां जा कर के देख सकते हैं। हमारा फर्स्ट टॉपिक ब्रह्मांड भी हम कवर कर चुके हैं। इसके बाद मापन वाला टॉपिक भी कवर हो चुका है और लगभग आपके दो तीन टॉपिक ही बचे हैं, जैसे रेडियो सक्रियता होती है। इसके बाद आपका एक टॉपिक और chemistery का दिया गया है, अम्ल, क्षार और लवण करके, और एक होता है हाइड्रोकार्बन। तो यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, आज के सेशन में हम पढ़ने वाले हैं रेडियो सक्रियता अर्थात रेडियो एक्टिविटीज़ क्या होती हैं। ठीक है, यहाँ से हर शिफ्ट में आपका क्वेश्चन बनता ही है। आप पिछले पेपर उठा कर देखेंगे तो किसी ना किसी रूप में आपको रेडियो सक्रियता से एक क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। कभी-कभी पूछ लेता है कि जो आपके अवशेष होते हैं या जो जीवाश्म होते हैं, इनकी खोज के लिए किस समस्थानिक, रेडियो सक्रिय समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो इसमें हम सारी चीज़ें देखेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो आप थोड़ा सा इसको समझते हुए यदि क्लियर करते हैं तो आपकी सारी चीज़ें बहुत आसानी से सॉल्व होने वाली हैं। और आपको बता दें कि आपको इस तरीके से इन टॉपिक को कवर करना है कि यदि आपको टाइम बाद में ना भी मिले तो आप इनके क्वेश्चन कर पाएँ, क्योंकि आपकी जो एग्जाम्स डेट है बहुत ही नज़दीक है और हो सकता है आपको रिवीजन का भी मौका ना मिले। तो अभी से आप जो भी टॉपिक पढ़ते हैं तो उसको बहुत अच्छे से गहन रूप से पढ़ें ताकि आप हर क्वेश्चन का आंसर दे पाएँ। ठीक है, तो आज के सेशन में हम रेडियो सक्रियता क्या होती है और इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है, तो अल्फा किरणें, गामा किरणें, बीटा किरणें। ठीक है, इसके बाद आपका नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन मोस्ट इंपोर्टेंट है। कभी-कभी पूछ लेता है आपका परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है, या पूछ लेगा हाइड्रोजन बम जो होता है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है। इसके बाद आपका जो नाभिकीय रिएक्टर होते हैं जिसे हम परमाणु रिएक्टर कहते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। पिछली बार एक क्वेश्चन पूछा था कि जो नाभिकीय रिएक्टर होते हैं आपके, इसमें ना जो मंदक होता है, मंदक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन दिए गए थे भारी जल का, इसके बाद दिया गया था आपके ग्रेफाइट का, उपर्युक्त तो दोनों का, या इनमें से कोई नहीं। तो ये सारी चीज़ें मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो अच्छे से आप पढ़ें ताकि आप सारे क्वेश्चनों के आंसर दे पाएँ। तो आइए देखते हैं रेडियो सक्रियता अर्थात रेडियो एक्टिविटीज़ क्या होती है। तो प्रकृति में पाए जाने वाले तत्व, अब एक एक शब्द का आप बिल्कुल डीप अर्थ समझ चुके होंगे जिसने भी पिछले सारे लेक्चर्स देखे हैं। अब हम बार-बार आपको यही नहीं बताते रहेंगे कि तत्व क्या होते हैं, तत्व क्या होते हैं, क्योंकि इनका हम पिछले वीडियोस में काफ़ी विस्तृत अध्ययन करा, करा चुके हैं आपको। ठीक है, तो जिसने भी पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं पहले जा कर के उनको देख लें, क्योंकि सभी टॉपिक एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। ठीक है, तो यहाँ दिया है कि प्रकृति में पाए जाने वाले तत्व जो स्वतः विखंडित होकर, इसका मतलब होता है जो स्वयं के द्वारा विखंडित होते हैं, इसको किसी अन्य माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती। तो क्या कहा है कि प्रकृति में पाए जाने वाले तत्व जो स्वतः विखंडित होकर कुछ अदृश्य किरणों का उत्सर्जन करते हैं। अदृश्य किरणों का मतलब जो हमें दिखाई नहीं देती या फिर जिनको देखने के लिए किसी यंत्र या उपकरण जैसे सूक्ष्मदर्शी वगैरह की हेल्प ली जाती है, तो उनका प्रयोग यहाँ पर हम करके इन किरणों को देख पाते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं आपके रेडियो सक्रिय तत्व कहलाते हैं। तो पूछ लेगा रेडियो सक्रिय तत्व होते हैं या क्या कहलाते हैं, तो क्या कहलाते हैं कि प्रकृति में पाए जाने वाले तत्व जो स्वतः विखंडित होकर कुछ अदृश्य किरणों का उत्सर्जन करते हैं वो रेडियो सक्रिय तत्व कहलाते हैं। और यह जो घटना होती है यह घटना क्या कहलाती है आपकी रेडियो सक्रियता कहलाती है। आप समझ चुके हैं कि अब रेडियो सक्रियता क्या है, ठीक है। पढ़ने में कठिन है लेकिन यदि आप समझते हैं तो बिल्कुल आसानी से सारी चीज़ें आपकी माइंड में सेट होने वाली हैं। तो क्या कहलाती रेडियो सक्रियता? प्रकृति में पाए जाने वाले तत्व जिनको किसी अन्य साधन की जरूरत नहीं पड़ती, बल्कि वो स्वयं ही विखंडित होकर के और कुछ अदृश्य किरणें जो हमें दिखाई नहीं देती ऐसी किरणों का उत्सर्जन करती हैं, तो वो तत्व कहलाती है आपके रेडियो सक्रिय तत्व। और यह पूरी की पूरी जो प्रोसेस होती है, जो घटना होती है, ये आपकी रेडियो सक्रियता अर्थात रेडियो एक्टिविटी कहलाती है। अब देखते हैं रेडियो सक्रिय तत्वों से निकलने वाली अदृश्य किरणें। अब जितने भी आपके रेडियो सक्रिय तत्व होंगे, आपने पढ़ा होगा कि जो यूरेनियम होता है वो एक रेडियो सक्रिय तत्व है, ठीक है। तो यहाँ कहा है कि जो रेडियो सक्रिय तत्व हैं इनसे कुछ अदृश्य किरणें निकलती हैं, तो ये किरणें जो होती हैं वो रेडियो सक्रिय किरणें कहलाती हैं। तो सारी चीज़ें आप समझ गए, रेडियो सक्रिय तत्व क्या है, रेडियो सक्रियता क्या है और रेडियो सक्रिय किरणें क्या है। आप देखते हैं रेडियो सक्रियता की खोज पूछ लेते हैं कि किसने की थी, तो इसके बारे में देखिए, सबसे पहले सन अठारह सौ छियानवे ईस्वी में फ्रांस के वैज्ञानिक हेनरी बेकरेल, कहीं कहीं बेकरल, बेकरेल मिलता है, कहीं कहीं लिखा होता है बेकुरल, तो एक ही बात है, ठीक है। तो सन अठारह सौ छियानवे, सन याद रखना है कब, सन अठारह सौ छियानवे में वैज्ञानिक कहाँ के थे आपके, फ्रांस के। कौन थे? हेनरी बेकुरल। इन्होंने सर्वप्रथम रेडियो सक्रियता का पता लगाया था, ठीक है। पता किसने लगाया आपके? हेनरी बेकुरल अठारह सौ छियानवे में। फिर कहा है कि हेनरी बेकुरल ने इन रेडियो सक्रियता का पता लगाया और इन्होंने क्या पाया कि जो आपका यूरेनियम है और यूरेनियम लवणों से कुछ अदृश्य किरणें स्वतः उत्सर्जित होती हैं, तो प्रारंभ में इन अदृश्य किरणों को बेकुरल किरणें कहा गया था, ठीक है। तो इन्हीं ने बताया था कि जो आपका यूरेनियम है, यूरेनियम के जितने भी लवण होते हैं इनसे कुछ अदृश्य किरणें निकल रही हैं, उत्सर्जित हो रही हैं स्वतः ही, ठीक है। तो ये क्या कहलाती हैं? अदृश्य किरणें, और इसे प्रारंभ में बेकुरल किरणें कहा गया इन्हीं के नाम पर।
फिर कहा है अठारह सौ अंठानवे, मोस्ट इम्पोर्टेंट सन याद रखना, अठारह सौ छियानवे के बाद अठारह सौ अंठानवे में मैडम क्यूरी और उनके पति पियरे क्यूरी ने सुझाव दिया कि यूरेनियम और इसके यौगिकों से बेकुरल किरणों का निकलना एक परमाणु जनित क्रिया है। इन्होंने क्या कह दिया कि जो किरणें निकलती हैं आपकी वो कैसी होती हैं, एक परमाणु जनित क्रिया है और यह विशिष्ट गुण यूरेनियम की रासायनिक स्थिति या भौतिक अवस्था पर निर्भर नहीं करता है। ठीक है, फिर कहा अठारह सौ अंठानवे में ही मैडम क्यूरी एवं स्मीट्स करके थे एक विद्वान, इन्होंने अन्य रेडियो सक्रिय पदार्थों की खोज के क्रम में बताया कि थोरियम धातु के तत्व में भी रेडियो सक्रियता पाई जाती है। तो पिछली बार एक शिफ्ट में पूछा गया था कि थोरियम धातु में रेडियो सक्रियता पाई जाती है, उपर्युक्त कथन किसका है, तो ये मैडम क्यूरी और स्मीट्स ने बताया था। ठीक है, फिर 1902 ईस्वी में मैडम क्यूरी और उनके पति पियरे क्यूरी, तीनों सन याद रखेंगे। सबसे पहले अठारह सौ छियानवे में कौन बेकुरल आए, फिर अठारह सौ अंठानवे में आपकी कौन आई, मैडम क्यूरी, इनके पति पति पियरे क्यूरी। ठीक है, फिर 1902 ईस्वी में मैडम क्यूरी और उन, उनके पति पियरे क्यूरी ने पता लगाया कि यूरेनियम के खनिज, खनिज होते हैं सबके अयस्क जिसे कहते हैं, तो जो खनिज है इसका पिच ब्लेंड में यूरेनियम की अपेक्षा लगभग चार गुनी अधिक रेडियो सक्रियता उपलब्ध होती है। तो पूछा जाता है सबसे अधिक रेडियो सक्रिय तत्व कौन सा होता है, तो वहाँ पर यदि आपका अयस्क दिया है, खनिज दिया है, तो आपको पिच ब्लेंड लगाना है, क्योंकि इसमें जितनी रेडियो सक्रियता आपके यूरेनियम में है उससे चार गुनी अधिक किसमें होती है, यूरेनियम के खनिज पिंच ब्लेड, कहीं कहीं पिंच ब्लेड लिखा होता है, कहीं कहीं पिच ब्लेंड में। ठीक है, इससे स्पष्ट हुआ कि पिच ब्लेड में यूरेनियम से अधिक रेडियो सक्रिय तत्व उपस्थित होता है। इस अनुमान के आधार पर जो वैज्ञानिक दंपत्ति है मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी, अपने कठिन और जोखिम भरे अनुसंधान के फलस्वरूप 1930 ईस्वी में पिंच ब्लेड से रेडियम नामक एक अत्यंत रेडियो सक्रिय तत्व की खोज की थी। तो तीनों सन याद रखेंगे। अठारह सौ छियानवे में बेकुरल आते हैं, फ्रांस के थे, इन्होंने सबसे पहले बताया कि जो यूरेनियम है उससे जो आपकी किरणें उत्सर्जित हो रही हैं स्वतः ही, वो क्या है, आपकी रेडियो सक्रिय किरणें हैं और इन्हें इनके नाम पर बेकुरल किरणें कहा गया। फिर अठारह सौ अंठानवे में आपकी मैडम क्यूरी और पियरे क्यूरी आते हैं, तो इन्होंने बताया कि जो यूरेनियम है वो उसमें रेडियो सक्रियता है वो कैसी है, एक परमाणु जनित क्रिया है। फिर इसके बाद इनके साथ स्मीट्स करके आए और फिर उन्होंने ये सारी घटना बताई। ठीक है, अब देखते हैं आज लगभग 40 प्राकृतिक रेडियो सक्रिय समस्थानिक और अनेक रेडियो सक्रिय तत्व ज्ञात हो चुके हैं। अब देखते हैं रेडियो सक्रियता के प्रकार। रेडियो सक्रियता दो प्रकार की होती है, एक तो प्राकृतिक और एक होती है कृत्रिम। तो प्राकृतिक मतलब जो प्रकृति के द्वारा प्राप्त है और कृत्रिम मतलब जिसे मानव ने बनाया है। तो किसी तत्व के रेडियो सक्रिय परिवर्तन में परमाणु के नाभिक का विखंडन होता है। तो अब हम परमाणु भी पढ़ चुके हैं, अणु भी पढ़ चुके हैं, तो परमाणु का नाभिक भी आपको बता दिया है कि नाभिक क्या होता है, इसके विभिन्न कक्ष क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन कहाँ चक्कर लगाते हैं, नाभिक के अंदर कौन कौन से मूल कण होते हैं, प्रोटॉन न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है। तो पिछले लेक्चर्स आप देख लें। किसी तत्व के रेडियो सक्रिय परिवर्तन में परमाणु के नाभिक का विखंडन होता है, मतलब नाभिक कैसा हो जाता है, विखंडित हो जाता है, अर्थात टूट जाता है। इसका कारण है कि रेडियो सक्रिय तत्व के जो परमाणु हैं वो स्थायी नहीं बल्कि कैसे होते हैं, अस्थायी। ऐसे परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या अत्यधिक होती है। तो पूछ लेगा कि जो रेडियो सक्रिय परमाणु होते हैं उनके नाभिक में सबसे ज़्यादा संख्या किसकी होती है, ऑप्शन देगा इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन या न्यूट्रॉन की। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। आपके जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो तो विभिन्न कक्षाओं में क्या करते हैं, चक्कर लगाते हैं, ठीक है। तो न्यूट्रॉनों की संख्या अधिक होती है किसमें, आपके रेडियो सक्रिय तत्वों में। अब देखते हैं रेडियो सक्रियता कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की, प्राकृतिक और कृत्रिम। तो प्राकृतिक रेडियो सक्रियता क्या है, रेडियो सक्रिय तत्वों के परमाणु, यहाँ केवल उन्हीं तत्वों की बात की जा रही है जो रेडियो सक्रिय हैं, जैसे यूरेनियम हो गया, थोरियम हो गया, ठीक है। तो रेडियो सक्रिय तत्वों के परमाणु के नाभिक स्वतः विखंडित होकर अन्य तत्वों के परमाणु में परिवर्तित, जैसे यूरेनियम है, ये विखंडित होकर अन्य तत्व बना देगा, तो ये क्या कहलाएगा, स्वतः ही। तो ये प्राकृतिक, मतलब इसमें किसी का हस्तक्षेप नहीं है मानव का, ठीक है, प्रकृति की ये घटना है, इस कारण से इसे प्राकृतिक रेडियो सक्रियता कहते हैं। तो रेडियो सक्रिय तत्वों के परमाणु के नाभिक स्वतः विखंडित होकर अन्य तत्वों के परमाणु में परिवर्तित होते रहते हैं। यह क्रिया स्वाभाविक रूप से चलती रहती है तथा इसमें रेडियो सक्रिय किरणों का उत्सर्जन होता है, इसे ही प्राकृतिक रेडियो सक्रियता कहते हैं। आपको ये रटने की जरूरत नहीं है, प्राकृतिक का मतलब प्रकृति, और जो आपके रेडियो सक्रिय तत्व हैं उन उनमें क्या होता है, जो नाभिक होता है परमाणु का वो स्वतः विखंडित होकर अन्य तत्वों के परमाणुओं में क्या हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है। और एक घटना कैसी होती है, स्वाभाविक होती है, यही आपकी प्राकृतिक रेडियो सक्रियता। उदाहरण दिया है यूरेनियम, रेडियम, थोरियम आदि तत्वों का विखंडन स्वयं होता रहता है और इन तत्वों में पाई जाने वाली रेडियो सक्रियता प्राकृतिक रेडियो सक्रियता कहलाती है। तो पूछेगा आपसे प्राकृतिक रेडियो सक्रिय तत्व कौन सा नहीं है या कौन सा है, तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट तीनों तत्व हैं, इनके नाम याद रखेंगे, यूरेनियम, रेडियम और थोरियम। ये प्राकृतिक रेडियो सक्रिय तत्व हैं, इनमें मानव हस्तक्षेप नहीं करता है, बल्कि इनमें जो भी परिवर्तन होते हैं, जो भी नया तत्व बनता है वो ऑटोमेटिकली मतलब स्वाभाविक रूप से बनता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कृत्रिम रेडियो सक्रियता। तो कृत्रिम रेडियो सक्रियता वह है जिसके द्वारा कोई तत्व कृत्रिम तरीके से किसी ज्ञात तत्व के रेडियो सक्रिय समस्थानिक में परिवर्तित किया जाता है। इस प्रक्रिया में उस तत्व पर तीव्र वेग वाले कणों से प्रहार किया जाता है। जैसे यहाँ पर प्रोटॉन है तो प्रोटॉन पर हम आ, किसी भी प्रकार की बमबारी करवा देते हैं, ठीक है। ड्यूट्रॉन हो गया, अल्फा कण हो गया, तो ये आपके कृत्रिम है क्योंकि ये मानव के द्वारा इन पर प्रहार या इन पर इन गतिविधियों में मानव हस्तक्षेप कर सकता है, ठीक है। तो याद रखेंगे प्रोटॉन, ड्यूट्रॉन, अल्फा कण, ये सारे कैसे तत्व हैं आपके, कृत्रिम रेडियो सक्रिय तत्व हैं, ठीक। अब हम देखते हैं रेडियो सक्रिय किरणें क्या होती हैं। तो आप रेडियो सक्रियता समझ चुके हैं, इसकी खोज समझ चुके हैं और कितने प्रकार की होती है। अब रेडियो सक्रिय किरणें हमने पढ़ी हैं तो ये क्या कहलाती हैं, देखिए रेडियो सक्रिय पदार्थों से निकलने वाली अदृश्य किरणें जो हमें दिखाई नहीं देती हैं को रेडियो सक्रिय किरणें कहते हैं। दिया है रेडियो सक्रिय पदार्थों से निकलने वाली इन किरणों को। पूछता है कि आ, सबसे पहले जो है रेडियो सक्रिय किरणों के बारे में किसने बताया, तो रेडियो सक्रिय पदार्थों से निकलने वाली इन किरणों को रदरफोर्ड ने 1902 ईस्वी में चुंबकीय और विद्युत चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित किया और इन्होंने पाया कि कुछ किरणें विद्युत क्षेत्र के ऋण ध्रुव, अब ये भी हम पढ़ चुके हैं ऋणायन धनायन वगैरह, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया रदरफोर्ड ने कि जो रेडियो सक्रिय पदार्थ है उससे कुछ किरणें निकल रही हैं, तो इनको क्या किया उन्होंने, चुंबकीय और विद्युत चुंबकीय जो क्षेत्र है उसमें इन्होंने प्रभावित किया। तो इन्होंने क्या पाया कि जो कुछ किरणें हैं, कुछ तो आपके विद्युत क्षेत्र के ऋण ध्रुव की ओर मुड़ जाती हैं और कुछ किरणें विद्युत क्षेत्र के धन ध्रुव की ओर मुड़ जाती हैं, तथा अन्य किरणों पर चुंबकीय और विद्युत क्षेत्र का कुछ प्रभाव ही नहीं पड़ता। जिन पर प्रभाव नहीं पड़ता वो क्या होती होंगी, उदासीन होती होंगी। तो ये सीधे गमन करती हुई निकल जाती हैं, मतलब इन पर विद्युत क्षेत्र का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो इसी के आधार पर आपकी अल्फा, बीटा और गामा किरणें आपको पढ़ना है कि कौन सी किरणें आपके धन ध्रुव की ओर मुड़ने वाली हैं, कौन सी ऋण ध्रुव की ओर मुड़ती हैं और कौन सी आपकी उदासीन होती हैं। तो एक किसने बताया, रदरफोर्ड ने। फिर रदरफोर्ड ने इन किरणों को क्रमशः अल्फा, बीटा और गामा किरणें, तो पूछेगा कि अल्फा, बीटा और गामा किरणों के बारे में सबसे पहले किसने बताया, तो ऑप्शन इस तरीके से देगा, डॉल्टन ने बताया या फिर एम एचिसन ने बताया या फिर आपके रदरफोर्ड ने बताया। तो याद रखेंगे रदरफोर्ड ने। और ये घटना कब की है, तो 1902 की है, ठीक है। अब हम एक एक करके देखते हैं रेडियो सक्रिय किरणें कौन कौन सी हैं आपकी, अल्फा किरणें, बीटा किरणें और गामा किरणें। अल्फा इस तरीके से लिखा जाता है, बीटा इस तरीके से और आपका गामा वगैरह इस तरीके से लिखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ दिया है अल्फा किरणों के गुण क्या होते हैं, तो अच्छे से पढ़ेंगे आप, तीनों में कंपैरिजन करेंगे और आसानी से सारी चीज़ें आप याद कर लेंगे, ठीक है। अल्फा किरणों के गुण हैं, तो जो अल्फा किरणें हैं ये अति सूक्ष्म धन आवेशित कणों की बनी होती हैं। कैसे, धन आवेशित कणों की, तो हर एक पॉइंट से क्वेश्चन बनेगा, पूछ लेगा धन आवेशित कणों से बनी हुई किरणें कौन सी हैं, तो अल्फा किरणें हैं। इस कारण विद्युत क्षेत्र में गमन करते समय, अभी रदरफोर्ड ने बताया था कि जो रेडियो सक्रिय पदार्थों से किरणें निकलती हैं वो विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र से उनको प्रभावित करती हैं, तो कुछ धन ध्रुव की ओर और कुछ ऋण ध्रुव की ओर मुड़ती हैं। तो क्या कहा है इसमें कि जो अल्फा किरणें हैं ये अति सूक्ष्म धन आवेशित कणों की बनी हैं, इस कारण विद्युत क्षेत्र में ये गमन करते समय किरणें विद्युत क्षेत्र के ऋण ध्रुव की ओर मुड़ जाती हैं। अब आप यहाँ देख पा रहे हैं कि जो धन आवेशित कणों की बनी होती हैं वो तो ऋण ध्रुव की ओर मुड़ती हैं और जो ऋण आवेशित कणों की बनी होती हैं वो धन ध्रुव की ओर मतलब विपरीत होता है, ठीक है। तो ये बनी किसकी होती हैं? तो धन आवेशित कणों की बनी होती है। अब कण क्या होते हैं? तो कण जो होते हैं मतलब जो परमाणु हमने पढ़े थे, तो इसके छोटे छोटे कणों से मिलकर के जो पदार्थ बना होता वही आपका परमाणु कहलाता है, ठीक है। तो क्या है, धनावेशित कणों की बनी है और विद्युत क्षेत्र से गमन करती हैं तो कहाँ मुड़ जाती हैं? विद्युत क्षेत्र के ऋण ध्रुव की ओर। तो पूछेगा विद्युत क्षेत्र के ऋण ध्रुव की ओर गमन करने वाली किरणें कौन सी हैं? तो अल्फा किरणें हैं। फिर प्रयोग के आधार पर मतलब प्रयोग किया गया और क्या पाया गया कि जो अल्फा कण है वो वस्तुतः द्विआवेशयुक्त होते हैं, द्विआवेशयुक्त हीलियम आयन, जैसे एच लिखा इस तरीके से, जैसे ये प्लस प्लस लिख दिया या माइनस माइनस, तो द्विआवेशयुक्त होती हैं। इनकी मात्रा हाइड्रोजन परमाणु की मात्रा से चार गुनी अधिक होती है। तो पूछ लेगा कि वो कौन सी किरणें हैं जिनकी जो द्विआवेशयुक्त क्षमता है वो हाइड्रोजन परमाणु से चार गुनी अधिक है, तो आपकी अल्फा किरणें हैं। नेक्स्ट है, यह अत्यंत तीव्र वेग से रेडियो सक्रिय तत्वों के नाभिक से बाहर निकलती हैं, ठीक। इसका वेग प्रकाश के वेग का एक बटे दस भाग होता है। तो पूछता है कि वह कौन सी किरणें हैं जिसका वेग प्रकाश के वेग का एक बटे दस होता है, तो वो आपकी अल्फा किरणें हैं। इन किरणों का द्रव्यमान, द्रव्यमान अर्थात जो भार होता है वो बहुत अधिक होता है, और द्रव्यमान अधिक होने के कारण, द्रव्यमान हम आपको बता चुके हैं, अधिक होने के कारण गतिज ऊर्जा भी अधिक होती है। मतलब आपको ये याद रखना है कि जिन किरणों का भार या द्रव्यमान अधिक होगा उनकी गतिज ऊर्जा अधिक होगी, और जिन किरणों का द्रव्यमान कम होगा उनकी गतिज ऊर्जा भी कम होगी, ठीक है। तो जो अल्फा किरणें हैं इनका द्रव्यमान अधिक है और गतिज ऊर्जा भी इनकी अधिक है। इनका वेग कितना है? तो प्रकाश के वेग का एक बटे दस भाग है। इन किरणों को किसी गैस से होकर यदि हम प्रवाहित करते हैं तो ये उन, आ, करने पर ये आयनित कर देती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, अधिक द्रव्यमान होने के कारण बेधन क्षमता कम होती है। तो ये याद रखेंगे, देखो द्रव्यमान अधिक है तो गतिज ऊर्जा तो अधिक होती है, लेकिन द्रव्यमान अधिक है तो जो भेदने की क्षमता होती है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। जीरो पॉइंट वन मिलीमीटर मोटी एल्यूमिनियम की एक पत्थर इन्हें रोक सकती, मतलब इतने कम जो है पावर की जो परत होती है वो भी इसको रोक सकती है, ठीक है। तो बेधन क्षमता इनकी बहुत ही कम होती है और इसका कारण क्या है कि इसका द्रव्यमान अधिक है। ये किरणें जीव कोशिकाओं को नष्ट कर देती हैं, मतलब जो जीव कोशिकाएं होती हैं उनको नष्ट करने की इनमें क्षमता पाई जाती है। तो अल्फा किरणें समझ गए आप क्या होती हैं। अब देखते हैं बीटा किरणें। तो ये किरणें ऋण आवेश युक्त अत्यंत सूक्ष्म कणों से बनी हैं, और जब ऋण आवेश से बनी हैं तो ये किस तरफ मुड़ती होंगी? विद्युत क्षेत्र के धन ध्रुव की ओर मुड़ती हैं, बिल्कुल आसान है। फिर इन कणों के लिए आवेश और द्रव्यमान का अनुपात ई अपॉन एम कैथोड किरणों में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों के समान है, अतः ये किरणें इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह हैं। तो आपको ये याद नहीं रखना, बस ये याद रखेंगे। पूछ लेगा इलेक्ट्रॉन के प्रवाह कौन सी किरणें मानी जाती हैं, तो बीटा किरणें। नेक्स्ट है, इन किरणों का द्रव्यमान हाइड्रोजन परमाणु के द्रव्यमान का एक बटे अठारह चालीस होता है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। इन कणों का वेग प्रकाश के वेग का वो कितना था, एक बटे दस था, और ये नौ बटे दसवां भाग होता है, अर्थात इनका वेग अल्फा कण के वेग का भी नौ गुना होता है, ठीक है। तो पूछेगा कि वे कौन सी किरणें हैं जिनका वेग अल्फा किरणों के वेग का नौ गुना है, तो वो बीटा किरणें हैं। गतिज ऊर्जा अल्फा कणों से बहुत कम और गतिज ऊर्जा कम होती है तो इनका द्रव्यमान कैसा होगा, कम होगा, और वेधन क्षमता कैसी होगी, अधिक होगी। बिल्कुल, गतिज ऊर्जा के कारण इनकी आयनन क्षमता अल्फा कणों की अपेक्षा अधिक हो, सॉरी कम होती है। उच्च वर्ग और कम द्रव्यमान होने के कारण इनकी भेदन क्षमता अल्फा कणों से सौ गुनी अधिक होती है, ठीक है। इनको रोकने के लिए जीरो पॉइंट जीरो वन मीटर मोटी एल्यूमिनियम की चादर आवश्यक होती है। नेक्स्ट है, ये किरणें फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करती हैं तथा जिंक सल्फाइड और बेरियम प्लेटिनोसाइनाइड में स्फुरदीप्ति उत्पन्न कर सकती हैं। नेक्स्ट है, इनकी गतिज ऊर्जा कम होने के कारण इन किरणों में जिंक सल्फाइड या बेरियम प्लेटिनोसाइनाइड जैसे लवणों में स्फुरदीप्ति उत्पन्न करने की क्षमता नहीं के बराबर होती है। नेक्स्ट है, किसी विद्युत क्षेत्र से होकर गुजरने पर धन ध्रुव की ओर मुड़ जाती हैं, किंतु अल्फा किरणों की अपेक्षा इनका विचलन अधिक होता है और इनमें भी जीव कोशिकाओं को नष्ट करने की क्षमता होती है, ठीक है। तो आपको इतने सारे पॉइंट याद नहीं रखने हैं, बस ये याद रखेंगे किसकी द्रव्यमान अधिक है। यदि द्रव्यमान अधिक है तो गतिज ऊर्जा अधिक होगी और भेदन क्षमता कम होगी। द्रव्यमान यदि कम है तो गतिज ऊर्जा कैसी होगी, आ, आपकी अधिक होगी, और जो आपकी भेदन क्षमता होती है वो सॉरी गतिज ऊर्जा कम होती है और भेदन क्षमता अधिक होती है। नेक्स्ट है आपकी गामा किरणें। गामा किरणें क्या हैं, तो ये किरणें विद्युत उदासीन होती, मतलब इसको यदि हम विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में प्रवाहित करते हैं तो इन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, ये किरणें सीधी निकल जाती हैं, तो इन्हें उदासीन कहा जाता है, ठीक है। इस कारण विद्युत क्षेत्र से गमन करते समय ये किरणें विचलित ही नहीं होती। ये किरणें अति लघु तरंग दैर्घ्य वाली विद्युत चुंबकीय तरंगें हैं। ये किरणें कणों की नहीं बनी होती। अभी हमने देखा वो दोनों किसके, कुछ धनावेशित कणों और कुछ ऋणावेशित कणों की बनी है, लेकिन ये कणों की नहीं बनी होती। इनका वेग प्रकाश के वेग के बराबर होता है, ठीक है। पहली जो अल्फा किरण है उनका वेग प्रकाश के वेग का एक बटे दस होता है, दूसरी वाली जो थी एक बटे अठारह सौ चालीस है, लेकिन इनका वेग प्रकाश के वेग के लगभग बराबर होता है। तो ये याद रखेंगे आप। पूछता है कि कौन सी जो रेडियो सक्रिय किरणें हैं जिनका वेग प्रकाश के वेग के बराबर है, तो वो आपकी गामा किरणें होती हैं। इनकी मात्रा शून्य होती है, अतः गामा किरणें आद्रव्य प्रकृति वाली होती हैं। अति उच्च वेग से गतिशील होने के कारण गामा किरणों की भेदन क्षमता अल्फा और बीटा की तुलना में सबसे अधिक होती है। इन किरणों का द्रव्यमान नहीं के बराबर होने के कारण इनका फोटोग्राफिक प्लेट एवं जिंक सल्फाइड या बेरियम प्लेटिनोसाइनाइड पर बहुत कम प्रभाव पड़ता है। सबसे अधिक प्रभाव आपकी बीटा किरणों का पड़ता है।
इन किरणों में जीव कोशिकाओं को नष्ट करने की, मतलब तीनों में ही जीव कोशिकाओं को नष्ट करने की क्षमता होती है। गतिज ऊर्जा का मान बहुत कम होने के कारण इन किरणों में गैसों को आयनित करने की क्षमता भी बहुत कम होती है। तो इतनी चीज़ें आपको अल्फा, बीटा और गामा किरणों के बारे में याद रखनी है। अब हम देखते हैं, पिछली बार पूछा गया था रेडियो सक्रियता की इकाई क्या होती है, तो वो क्यूरी कहलाती है। तो देखिए रेडियो सक्रियता की इकाई मतलब इसको मापते किसमें है कि कौन सा पदार्थ कितना रेडियो सक्रिय है, तो यही इकाई जो कहलाती है वो क्यूरी कहलाती है। किसी रेडियो सक्रिय पदार्थ का वह परिमाण जिसमें प्रति second three point seven zero into ten raise to the power ten विखंडन होते हैं, क्यूरी कहलाता है। अब ये विखंडन क्या होता है, तो जिसमें परमाणु का बड़ा सा नाभिक टूटकर दो भागों में विखंडित हो जाता है, वही आपका विखंडन होता है। तो पूछता है एक क्यूरी में कितने प्रति विखंडन होते हैं सेकंड में, तो एक क्यूरी में तीन दशमलव सत्तर गुणा दस के ऊपर दस की घात, मतलब दशमलव के बाद पूरा वैल्यू नहीं पढ़ते, सेवन जीरो पढ़ेंगे, ठीक है, विखंडन प्रति सेकंड होता है। अब हम देखते हैं radio isotope dating, most important, हर फैक्ट आपको याद रखना है और याद कर लेना है कि कहाँ पर किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है। एक क्वेश्चन यहाँ आपसे बनने वाला है यहाँ का, ठीक है। तो किसी रेडियो सक्रिय समस्थानिक, अब हम समस्थानिक बता चुके हैं आपको और समभारिक भी बता चुके हैं, ठीक है। जिनके परमाणु क्रमांक समान परमाणु भार भिन्न होते हैं वो समस्थानिक कहलाते हैं, और जिनके परमाणु भार समान होते हैं परमाणु क्रमांक अलग होते हैं वो आपके समभारक कहलाते हैं। तो किसी रेडियो सक्रिय समस्थानिक की मात्रा का किसी पत्थर के नमूने, काष्ठ या जैव अवशेष में मापन करके उनकी आयु का निर्धारण करना ही रेडियो आइसोटोप डेटिंग कहलाता है, ठीक है। मतलब जो पुराने जीवाश्म हैं जिनकी खोज की जा रही है वो हम किसके माध्यम से करते हैं, तो रेडियो सक्रिय समस्थानिकों के, और यह जो है आयु निर्धारण करना ही क्या कहलाता है आपका, रेडियो आइसोटोप डेटिंग कहलाता है। अब कार्बन डेटिंग आपने पढ़ा होगा, जो सिंधु सब सिंधु घाटी सभ्यता है तो वहाँ आता है कार्बन डेटिंग का प्रयोग किया गया, उसके जो विभिन्न स्थल खोजे गए हैं उनमें, तो ये सारी क्रिया क्या कहलाती है, तो carbon dating radio isotope dating का ही एक उदाहरण है। कार्बन डेटिंग के द्वारा जीवाश्म, जैसे कहते हैं सिंधु घाटी सभ्यता में जीवों के अवशेष मिले, मूर्तियां मिली, नर्तकी की मूर्तियां मिली, इस तरीके से, ठीक है। तो ये सारे जो जीवाश्म प्राप्त हुए हैं वो कार्बन डेटिंग के द्वारा ही हुए हैं। जैसे मृत पेड़ पौधे मिल गए, ठीक है, डायनासोर के जीवाश्म मिले आदि की आयु का अंकन किया जाता है इसके माध्यम से। नेक्स्ट है निर्जीव वस्तुएं, जैसे पृथ्वी, पुरानी चट्टानें आदि की आयु ज्ञात करना कि कौन सी चट्टान कितनी पुरानी है, यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है। तो याद रखेंगे, पूछता है आपसे पुरानी चट्टानों की आयु ज्ञात करने के लिए किस रेडियो सक्रिय तत्व का प्रयोग किया जाता है, तो यूरेनियम का। इसे यूरेनियम द्वारा आयु अंकन कहते हैं। नेक्स्ट, बहुत अधिक पुरानी जो चट्टानें हैं उसके लिए पोटेशियम ऑर्गन डेटिंग विधि का प्रयोग होता है। फिर मृत पेड़ पौधों और जानवरों की आयु निर्धारण के लिए कार्बन के जो समस्थानिक हैं सिक्स सी चौदह और सिक्स सी बारह का अनुपात ज्ञात करके किया जाता है।
अब देखें रेडियो समस्थानिकों की उपयोगिता क्या है, ठीक है, इनका कहाँ कहाँ उपयोग होता है। तो वर्तमान समय में रेडियो सक्रिय समस्थानिकों की उपयोगिता काफ़ी बढ़ गई है एवं इनका उपयोग विभिन्न क्षेत्रों में किया जा रहा है। जैसे फर्स्ट है रेडियो सक्रिय समस्थानिकों का उपयोग मृत पेड़ पौधों, जानवरों, पत्थर, पुराने नमूनों की आयु ज्ञात करने में कि कौन सा पत्थर, जैसे कोई शिलालेख प्राप्त हुआ तो उसका पता तो लगाते हैं हम, जैसे अशोक के शिलालेख हैं तो हमें पता चल गया है कि कौन सा शिलालेख कितना पुराना, तो ये कैसे पता चला है, तो इसके लिए जिसका प्रयोग होता वो आपके रेडियो सक्रिय समस्थानिक ही होते हैं। इस विधि को रेडियो आइसोटोप डेटिंग कहते हैं। फिर दिया है रेडियो समस्थानिकों का उपयोग औषधियों में ट्रेजर के रूप में किया जाता है। इस विधि द्वारा मानव शरीर में किसी भी प्रकार के ट्यूमर का, जैसे मानव के शरीर में कोई ट्यूमर हो, हो जाता है या कोई बड़ा भारी रोग हो जाता है तो उसका हमें पता कैसे लगता है, डॉक्टर किस तरीके से बताते हैं, तो इसी का प्रयोग करते हैं औषधियों में ट्रेजर के रूप में। नेक्स्ट है ज़मीन के अंदर बिछाई गई जल पाइपलाइन हो या गैस पाइप नालियाँ हो या तेल पाइप नालियाँ हो, किसी प्रकार का यदि छेद हो गया या रसा हो गया तो ऐसा तो नहीं है कि पूरी की पूरी लाइन को ही निकाल देंगे, नहीं, इसके लिए रेडियो सक्रिय समस्थानिकों का उपयोग किया जाता है और वहाँ से पता लग जाता है कि कहाँ पर रसाव हो रहा है। नेक्स्ट है रासायनिक अभिक्रियाओं की क्रियाविधि निर्धारण में रेडियो सक्रिय समस्थानिकों का उपयोग होता है। पौधों में उर्वरकों की क्रिया जानने में रेडियो सक्रिय समस्थानिक का प्रयोग होता है। फिर दिया है कैंसर जैसे अनेक रोगों से ग्रस्त कोशिकाओं को नष्ट करने में जो आपकी क्या बोलते हैं उसको सिकाई वगैरह, तो वो यही होती है, ठीक है, रेडियो सक्रिय समस्थानिकों का प्रयोग वहाँ होता है। उदाहरण दिया है कोबाल्ट के समस्थानिक, मोस्ट इंपोर्टेंट याद रख लेना आप, कोबाल्ट का समस्थानिक है 27 कोबाल्ट 60, मतलब 27 परमाणु क्रमांक है, इस तरीके से लिखा जाता है 27 कोबाल्ट 60, ये आपका परमाणु द्रव्यमान होता है, ये परमाणु क्रमांक होता है। तो किसका प्रयोग किया जाता है आपके कोबाल्ट के समस्थानिक 27 कोबाल्ट 60 का उपयोग कैंसर के इलाज में तथा मस्तिष्क में विकसित होने वाला जो ब्रेन ट्यूमर होता है जिसे हम कहते हैं, इसको नष्ट करने में किया जाता है। पिछली बार क्वेश्चन पूछा गया था कि जो कैंसर होता है इसके इलाज के लिए किस को आ, मतलब समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है, तो कोबाल्ट का समस्थानिक। नेक्स्ट है रेडियो सक्रिय समस्थानिकों का उपयोग पाचन तंत्र के अध्ययन में भी होता है। फिर जो रेडियो सक्रिय सोडियम है उसका उपयोग रुधिर परिसंचरण तंत्र में उत्पन्न किसी प्रकार के विकार को ज्ञात करने में। फिर रेडियो सक्रिय आयोडीन का उपयोग कहाँ होता है, तो आयोडीन आपने पढ़ा होगा, इसकी कमी से घेंगा नामक या थायराइड रोग हो जाता है, तो रेडियो सक्रिय आयोडीन का उपयोग थायराइड ग्रंथि से उत्पन्न विकार, तो याद रखेंगे आपकी कौन कौन से आपके रेडियो सक्रिय तत्व हैं, ठीक है। रेडियो सक्रिय फास्फोरस का उपयोग अस्थि रोगों के इलाज में होता है। रेडियो सक्रिय सोडियम द्वारा शरीर में रक्त प्रवाह के वेग को मापा जाता है कि कितना रक्त का प्रवाह है। नेक्स्ट है रेडियो सक्रिय जो लोहा होता है आपका आयरन जिसे कहते हैं, इसका उपयोग एनीमिया, तो आपको पता है लोहे तत्व की कमी से एनीमिया हो जाता है, तो इसको ज्ञात करने में होता है। फिर रेडियो सक्रिय यूरेनियम जो है आपका बानवे यूरेनियम का परमाणु क्रमांक है और दो अड़तीस मतलब इसके समस्थानिक भी होते हैं। तो जो आपका रेडियो सक्रिय समस्थानिक है वो आपका बानवे यूरेनियम दो सौ अड़तीस है। इसका प्रयोग पृथ्वी की, ये भी आपका पिछली बार क्वेश्चन पूछा गया था, तो आगे भी आपके क्वेश्चन बनेंगे, हंड्रेड परसेंट बनेंगे। तो सारे ये जितने भी यहाँ पर हमने उपयोग बताए हैं आप याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है कम क्रियाशील रेडियो सक्रिय किरणों का उपयोग, जो कम क्रियाशील तत्व होते हैं उनका प्रयोग अनाज, फल, सब्जियों मतलब छोटी चीज़ें जो होती हैं उनके रोगाणुनाशन में किया जाता है। तो इतने ही आप पॉइंट यदि याद रखते हैं तो यहाँ से आपका एक क्वेश्चन जरूर बनेगा। अब देखते हैं नाभिकीय ऊर्जा क्या कहलाती है, इसका उपयोग कहाँ पर होता है। नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन देख लेते हैं, ठीक है। वैसे हमने ब्रह्मांड वाले टॉपिक में आपको बता रखा है, बता रखा है कि जो नाभिकीय विखंडन है और नाभिकीय संलयन वो कहलाता क्या है। तो नाम से ही तो स्पष्ट है, विखंडन मतलब टूटना और संलयन मतलब जुड़ना। तो दिया है किसी रेडियो सक्रिय तत्व, यहाँ पूरी रेडियो सक्रियता की बात चल रही है, तो किसी रेडियो सक्रिय तत्व के नाभिक में होने वाले परिवर्तनों के दौरान नाभिक के द्रव्यमान में होने वाली क्षति का ऊर्जा में परिवर्तन, जैसे ये आपका कोई रेडियो सक्रिय तत्व है, ये उसका नाभिक है और इस नाभिक में कोई परिवर्तन हुआ, इस दौरान नाभिक के द्रव्यमान में, मतलब नाभिक का आकार जो होगा उसका कुछ भार भी होगा, स्थान भी घेरता होगा, तो यही द्रव्यमान होता है। तो इसमें जब क्षति होती है और जब क्षति होती है तो ये किसमें बदल जाती है, आपकी ऊर्जा में, और जब ये ऊर्जा में बदलती है तो इससे ऊर्जा की बहुत सारी मात्रा प्राप्त होती है और वही आपकी नाभिकीय ऊर्जा न्यूक्लियर एनर्जी कहलाती है। अब नाभिकीय ऊर्जा के दो स्रोत हैं, नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन। अब नाभिक में क्षति हो रही है तो यहाँ पर ये भी हो सकता है कि नाभिक हो सकता है टूट गया हो और हो सकता है कि दो छोटे छोटे नाभिक जो हैं वो जुड़ गए हों। तो जब टूट गए हों तो वो विखंडन होगा और जुड़ रहे होंगे तो वो क्या होगा, संलयन होगा। तो जो नाभिकीय ऊर्जा है उसके दो स्रोत हैं। फर्स्ट नाभिकीय विखंडन, तो वह नाभिकीय अभिक्रिया जिसके फलस्वरूप, मतलब नाभिक के अंदर ही क्रियाएं होती हैं, ठीक है, इसलिए इसे नाभिकीय अभिक्रिया कह रहे हैं। तो वह नाभिकीय अभिक्रिया जिसके फलस्वरूप एक बड़ा सा भारी नाभिक विखंडित होकर अर्थात टूटकर दो हल्के हल्के नाभिकों में परिवर्तित हो जाता है और ऊर्जा की एक विशाल राशि विमुक्त होती है, तो वह नाभिकीय विखंडन कहलाती है। अब दिया है उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में जर्मन वैज्ञानिक ऑटो हान और स्ट्रासमैन ने, तो पूछता है नाभिकीय विखंडन के बारे में सबसे पहले किसने बताया, तो उन्नीस सौ उनतालीस में जर्मन के वैज्ञानिक ऑटो हान और स्ट्रासमैन ने बताया कि बानवे यूरेनियम 235 के नाभिक पर मंद वेग वाले न्यूट्रॉन से यदि हम प्रवाह कराते हैं तो न्यूट्रॉन आपको अभी बताया था, ठीक है, न्यूट्रॉन क्या कहलाता है, तो इस पर यदि हम प्रहार करते हैं तो यूरेनियम का नाभिक टूटकर दो चीज़ें बना देता है। एक तो आपका छप्पन बेरिलियम एक सौ इकतालीस और छत्तीस क्रिप्टॉन बानवे में बदल जाता है और इस प्रक्रिया में तीन अन्य न्यूट्रॉन उत्पन्न होते हैं और ऊर्जा की विशाल राशि विमुक्त होती है। मतलब इसको यदि हम तोड़ते हैं तो ये दो चीज़ें यहाँ पर बन जाती हैं और यही नाभिकीय विखंडन होता है। फिर कहा है नाभिकीय विखंडन प्रक्रिया में नाभिक के द्रव्यमान में कुछ क्षति होती है और द्रव्यमान की यह क्षति आपको आइंस्टीन का सिद्धांत बताया था E बराबर एम सी स्क्वायर, जहाँ ई आपकी ऊर्जा होती है, एम आपका द्रव्यमान में क्षति होती है और सी आपके प्रकाश का वेग होता है। इसके अनुसार ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता। कभी कभी यही पूछ लेते हैं आइंस्टीन समीकरण बताइए, तो ई बराबर एम सी स्क्वायर होता है। अब देखते हैं परमाणु बम जो है वो किस पर कार्य करते हैं, तो नाभिकीय विखंडन पर, और आपके जो हाइड्रोजन बम होंगे वो नाभिकीय संलयन पर, तो याद रखेंगे, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। अब देखते हैं नाभिकीय संलयन, तो वह नाभिकीय अभिक्रिया जिसके फलस्वरूप दो छोटे छोटे नाभिक परस्पर संयुक्त हो जाते हैं और एक बड़ा भारी नाभिक और स्थायी नाभिक का निर्माण कर लेते हैं, तो यह क्रिया नाभिकीय संलयन कहलाती है। और हमने आपको बताया था जो आपके तारे होते हैं, जैसे आपका सूर्य एक तारा है, तो इसमें जो आपका ईंधन प्राप्त होता है वो नाभिकीय संलयन पर ही आधारित होता है, ठीक है। नाभिकीय संलयन प्रक्रिया में द्रव्यमान की सदैव क्षति होती है, जो आइंस्टीन समीकरण के अनुसार ऊर्जा में परिवर्तित, मतलब यहाँ पर सदैव क्षति ही होती है, ठीक है, और जो ऊर्जा में परिवर्तित होती है, यही कारण है कि इस प्रक्रिया में अपार ऊर्जा मुक्त होती है। साथ ही इस प्रक्रिया के प्रारंभ हो जाने पर इसमें विमुक्त ऊर्जा इस प्रक्रिया को जारी रखने के लिए पर्याप्त होती, क्योंकि नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया अति उच्च ताप पर होती है, इस कारण इसे ऊष्मा नाभिकीय अभिक्रिया भी कहते हैं, ठीक है। और सूर्य से प्राप्त होने वाली ऊष्मा एवं प्रकाश ऊर्जा का कारण यही नाभिकीय अभिक्रिया होती है। तो यही आपको बताया अभी अभी हाइड्रोजन बम जिसकी संहारक क्षमता परमाणु बम से कई गुना अधिक होती है। तो यदि आपसे पूछ ले कि किसकी क्षमता अधिक होती, परमाणु बम की या आपके हाइड्रोजन बम की, तो हाइड्रोजन बम की क्षमता परमाणु बम से कई गुना अधिक होती है। और इसके निर्माण में नाभिकीय संलयन का सिद्धांत निहित है, जबकि आपके परमाणु बम में नाभिकीय विखंडन का सिद्धांत निहित है। अब देख लेते हैं नाभिकीय ऊर्जा का उपयोग कहाँ पर किया जाता है। तो नाभिकीय ऊर्जा का उपयोग वायुयान, जहाज, पनडुब्बी आदि चलाने में होता है। उपयोग याद रखेंगे, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक। रॉकेट उड़ाने में नाभिकीय ऊर्जा का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है सूर्य और अन्य तारों से प्राप्त ऊष्मा एवं प्रकाश ऊर्जा का स्रोत भी नाभिकीय संलयन अभिक्रिया है, जो लगातार वहां पर चलती रहती, मतलब हाइड्रोजन हीलियम में परिवर्तित होते रहते हैं। तो इतनी चीज़ें आप याद रखेंगे नाभिकीय संलयन और विखंडन के बारे में। अब देखते हैं नाभिकीय रिएक्टर या जिसे हम परमाणु रिएक्टर, एटॉमिक रिएक्टर कहते हैं, तो ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो वह संयंत्र जिसमें नाभिकीय ऊर्जा, अभी पढ़ लिया नाभिकीय ऊर्जा क्या है, तो वह संयंत्र जिसमें हमारी नाभिकीय ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं और विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जाती है, परमाणु रिएक्टर या नाभिकीय रिएक्टर कहलाता है। तो पहले आप जान जान चुके हैं कि नाभिकीय ऊर्जा क्या है, नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन क्या है। अब जो परमाणु रिएक्टर होता है इसमें क्या होता है कि जो आपकी नाभिकीय ऊर्जा है, मतलब नाभिक के अंदर जो ऊर्जा हमें प्राप्त हो रही है उसको ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित किया और विद्युत ऊर्जा प्राप्त कर ली, यही परमाणु रिएक्टर कहलाता है। और इसमें होने वाला विखंडन श्रृंखला अभिक्रिया नियंत्रित रहती है, मतलब इसकी एक श्रृंखला चलती रहती है। अब जो परमाणु रिएक्टर है इसके चार भाग होते हैं। इसमें कोर होता है, मंदक जिसे मॉडरेटर कहते हैं। पिछली बार क्वेश्चन पूछा था, वहाँ मंदक ना दे करके ऐसा लिखा लिखा गया था मॉडरेटर, ठीक है, तो ये भी याद रखेंगे। शीतलक, कूलेंट और परिरक्षण शील्डिंग, तो चार भाग याद रखेंगे परमाणु रिएक्टर के। कभी कभी ये भी पूछ लेता कौन सा एक परमाणु रिएक्टर का भाग नहीं है, तो दिया है नाभिकीय रिएक्टर में एक तो मंदक, मंदक के रूप में क्या होता है तो भारी जल, हम पढ़ चुके हैं आपके हाइड्रोजन का समस्थानिक है ड्यूटेरियम, तो भारी जल डी टू ओ और ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है, ये भी हम पढ़ चुके हैं। आपका ग्रेफाइट कार्बन का एक अपर रूप होता है। नेक्स्ट है मंदक के रूप में किसका प्रयोग हो गया यहाँ पर, डी टू ओ का और आपके किसका, ग्रेफाइट का। जबकि यदि मंदक के रूप में ग्रेफाइट का प्रयोग कर रहे हैं तो वो रिएक्टर क्या कहलाएगा, परमाणु पायल कहलाएगा। और यदि भारी जल का उपयोग कर रहे हैं तो वो क्या कहलाएगा, स्विमिंग पूल रिएक्टर कहलाएगा। तो ये दोनों फैक्ट याद रखना। नेक्स्ट है शीतलक के रूप में, मतलब कूलेंट के रूप में किसका प्रयोग करते हैं, तो सोडियम और पोटेशियम की द्रवित मिश्र धातु का, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है नाभिकीय रिएक्टर में यूरेनियम और प्लूटोनियम का उपयोग ईंधन के रूप में, मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट है, पूछता है नाभिकीय रिएक्टर में ईंधन के रूप में प्रयुक्त होने वाले तत्व कौन से हैं, तो वो यूरेनियम और प्लूटोनियम है, इनका प्रयोग किया जाता है। जबकि कैडमियम छड़ का उपयोग नियंत्रक छड़ के रूप में, ये भी इंपॉर्टेंट है कि नियंत्रण छड़ के रूप में किसका प्रयोग होता है नाभिकीय रिएक्टर में, तो कैडमियम की छड़ का होता है। फिर दिया है विश्व का सबसे पहला नाभिकीय रिएक्टर किसने बनाया, तो इटली के वैज्ञानिक प्रोफेसर एनरिको फर्मी के निर्देशन में कहाँ बनाया गया, तो शिका, शिकागो विश्वविद्यालय में बनाया गया। अब इसके उपयोग आपको याद रखने हैं। नाभिकीय रिएक्टर से प्राप्त नाभिकीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में हम परिवर्तित तो कर रहे हैं, यही आपका परमाणु रिएक्टर है। तो परिवर्तित करके विद्युत उत्पादन के लिए विद्युत गृह बनाए जाते हैं और विद्युत गृह हम आपको ब्रह्मांड वाले टॉपिक में पढ़ा चुके हैं। तारापुर विद्युत संयंत्र, ठीक है, रावत भाटा विद्युत संयंत्र, कुडनकुलम संयंत्र, ठीक है। नेक्स्ट है नाभिकीय रिएक्टर में अनेक प्रकार के रेडियो समस्थानिक उत्पन्न होते हैं जिनका उपयोग चिकित्सा विज्ञान में, कृषि, रोगों के उपचार, उद्योग धंधों आदि में किया जाता है, ठीक है। तो आई होप आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ चुकी होंगी। यदि जिसको भी एक बार में समझ नहीं आता है तो आप स्पीड बढ़ा करके दोबारा से इसका रिवीजन कर सकते हैं। बहुत अच्छा माध्यम है आपके पास में यूट्यूब, आप जैसा चाहें वैसा पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो यदि आपका कोई कमेंट्स होता है या क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। और आपको क्लास यदि पसंद आती है तो लाइक शेयर भी ज़रूर करें। Thank you.